Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 15 है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका 15 है, जो कि जिसमें आपसे एक एक करके पूछा गया है। सबसे पहले आपसे पूछा गया है टेफ्लॉन, ठीक है। क्या सबसे पहले आपसे पूछा गया है टेफ्लॉन। क्वेश्चन में क्या है, निम्न बहुलकों पर टिप्पणी लिखिए, ठीक है। क्या है, बहुलकों पर पर टिप्पणी लिखिए। क्या करना है, टिप्पणी। तो निम्न बहुलकों पर टिप्पणी लिखिए। नीचे आपको कुछ बहुलक दे रखे हैं जिन पे आपको क्या करना है, उनके बारे में लिखना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपका दे रखा है टेफ्लॉन। क्या है, टेफ्लॉन। तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे टेफ्लॉन के बारे में। ये भी आपका क्या है, एक प्रकार का पॉलीमर है, बहुलक है, इसको हम जानेंगे, ठीक है, टेफ्लॉन। तो यहाँ पर कह रहा है कि टेफ्लॉन को बनाने की विधि क्या है, टेफ्लॉन को बनाने की विधि, मेथड ऑफ प्रिपरेशन की अगर हम यहाँ पर बात करें, यानी कि टेफ्लॉन को किस तरह से प्रिपेयर प्रिपेयर किया जाता है, किस तरह से उसको बनाया जाता है। तो कह रहा है यह है टेट्राफ्लोरोएथिलीन। क्या है, टेट्राफ्लोरोएथिलीन है आपका, और के बहुलीकरण से बनता है। टेट्राफ्लोरोएथिलीन के बहुलीकरण से आपका ये बनता है, ठीक है। टेट्राफ्लोरोएथिलीन एथिलीन से आपका ये बनता है क्या, टेफ्लॉन की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। यह अभिक्रिया ऑक्सीजन और जल क्रिया आरंभ करने वाले मुक्त मूलक हैं। ये जो अभिक्रिया होती है, तो इस अभिक्रिया में आपका ऑक्सीजन और जल ये क्या करते हैं, क्रिया आरंभ करते हैं या क्रिया को क्या करते हैं, शुरू करते हैं, ठीक है, या उसको इनिशिएट करते हैं। ये क्या है आपके फ्री रेडिकल है, मुक्त मूलक का कार्य करते हैं। तो पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको दे रखा है टे, टेट्राक्लोरो टेट्राफ्लोरोएथिलीन। क्या है आपका, टेट्राफ्लोरोएथिलीन से ये आपको बन आपका बन जाता है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले अगर हम इसकी बात करें तो इसमें आपका क्या होता है, कोई एक आपका क्या होगा, क्लोरोफॉर्म होगा, कोई क्या होगा आपका, क्लोरोफॉर्म होगा, ठीक। तो क्लोरोफॉर्म आपका C H C L three है, इसको हम कहते हैं क्लोरोफॉर्म। प्लस क्या है आपका, फ्लोराइड है। क्या है आपका, फ्लोराइड है। तो इन दोनों की जब आप रिएक्शन कर दोगे आपस में तो क्या होगा, यहाँ से HCl निकल जाएगा। क्या निकल जाएगा, माइनस का HCl आपका यहाँ से निकल जाएगा, ठीक है। HCl निकल जाएगा, बचेगा क्या, यहाँ से आपका देखो दो H है, यानी कि दो मॉलिक्यूल ले लिए हमने HF के, ठीक है। तो दो F तो आपके इसमें आ जाएंगे, ठीक है। क्या आ जाएगा, दो F आपके यहाँ आ जाएंगे और यहाँ से दो Cl आपके बाहर चले जाएंगे, ठीक है। कितने Cl चलेंगे चले जाएंगे यहाँ से, दो Cl आपके चले जाएंगे, तो क्या बचेगा, केवल एक Cl इसके साथ बच जाएगा। तो बचेगा CHF2 और Cl। भाई दो F यहाँ से आपके इसमें ऐड हो गए, यहाँ से क्या निकल गया आपका, दो Cl निकल गया, एक Cl बच गया, तो बच गया CHF2Cl। क्या बच गया, बन गया C H F two C L plus दो मॉलिक्यूल आपके एच सी एल के बाहर निकल गए, ठीक है। फर्स्ट स्टेप में आपका इतना हो जाएगा। सेकंड स्टेप की अगर हम बात करें, जो आपका फर्स्ट स्टेप में बना है, ठीक है, जो आपका फर्स्ट स्टेप में बना है, इसको हमने दोबारा से गर्म कर दिया है। क्या कर दिया है, दोबारा से हीट कर दिया है 800 डिग्री सेंटीग्रेड पर। कितने पर, 800 डिग्री सेंटीग्रेड पर जब दोबारा से आप इसको हीट करोगे तो क्या बनेगा, तो आपका बनेगा यहाँ से जो एच सी एल होगा, ठीक है, एच और सी एल, जितने भी आपके एच सी एल होंगे यानी कि हाइड्रोजन और क्लोराइड, वो आपके यहाँ से बाहर निकल जाएंगे एच सी एल। तो यहाँ पर कितने आपके एच सी एल बाहर निकल जाएंगे, यहाँ फ्लोरीन, यहाँ पर दो फ्लोरीन है और यहाँ पर कितना हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन है। तो एक हाइड्रोजन और एक फ्लोरीन को, क्लोरीन को क्या कर दो आप बाहर निकाल दो, तो बच क्या गया। अब आपका यहाँ पर क्या बच जाता है, यहाँ पर बच जाता है आपका सी और एफ टू, क्या बच जाता है आपका सी एफ टू, यही तो बच गया भाई। हाइड्रोजन निकाल दिया, क्लोरीन निकाल दिया, क्या बच गया सी एफ टू। तो यहाँ पर सी एफ टू और क्या, और हम बात किसकी कर रहे हैं, Teflon banane ki. तो ये सी एफ टू आपका जो बना हुआ है, तो ये इसको, इसके हमें कितने मॉलिक्यूल चाहिए होंगे, इसके हमें दो मॉलिक्यूल चाहिए होंगे। किस, कितने मॉलिक्यूल चाहिए होंगे, इसके हमें दो मॉलिक्यूल चाहिए होंगे, ठीक है। जब दो मॉलिक्यूल इसके होंगे तो यहाँ से क्लोरीन कितने हो गए आपके, दो क्लोरीन हो गए, फ्लोरीन कितने हो गए आपके, चार फ्लोरीन हो गए, हाइड्रोजन कितने हो गए आपके, दो। तो यहाँ से टू एच सी एल इस तरह से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कितने मॉलिक्यूल हैं, यहाँ पर मॉलिक्यूल हैं आपके दो, ठीक है, कितने हैं, दो, यानी कि दो बार आपका सी एच एफ टू और C L, C H F two और सी एल लिखा हुआ है, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, C H F two C L और C H F two C L. इसको जब गर्म कर दिया तो यहाँ से क्या निकल गया भाई, दो हाइड्रोजन ये हैं, दो हाइड्रोजन ये निकल गए आपके और दो सी एल ये, मतलब कि टू एच सी एल यहाँ से क्या हो गया, बाहर चला गया, ठीक है। टू एच सी एल आपका यहाँ से बाहर चला गया, बचा क्या, दो कार्बन बच गए और चार फ्लोरीन। तो हम लिख सकते हैं सी टू एफ फोर, क्या लिख सकते हैं, सी टू एफ फोर। इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, सी डबल बॉन्ड कार्बन, इस पे फ्लोरीन, इस पे फ्लोरीन और इस वाले कार्बन पे दो फ्लोरीन, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका, इस तरह से आपका क्या बन जाएगा, ये आपका बन जाएगा Teflon. क्या बन जाएगा आपका, Teflon यहाँ से जो है बन जाएगा, ठीक। अब इसका क्या बनाना है, ये बहुली पॉलीमर है, ठीक है, बहुलक है। तो ये बहुलक कैसे बनता है वो हमें बनाना है। तो यहाँ तक की कहानी हो गई, ठीक है। ये बन गया आपका सी टू एफ फोर। अब देखो एन मॉलिक्यूल हमने ले लिए इसके, ठीक है, कितने मॉलिक्यूल ले लिए, एन नंबर ऑफ हमने क्या ले लिया है, सी टू एफ फोर ले लिया है, ठीक है। तो इसकी अगर हम बात करें तो इसके हमने एन मॉलिक्यूल ले लिया, यानी कि बहुत सारे मॉलिक्यूल जितने आपको आवश्यकता है उतने मॉलिक्यूल ले लो। और हाई प्रेशर और कैटलिस्ट क्या होगा आपका H2O और ऑक्सीजन। ये किसकी तरह कार्य करेंगे, आपके उत्प्रेरक की तरह कार्य करेंगे या कैटलिस्ट की तरह कार्य करेंगे, ठीक है, ऑक्सीजन और जल। तो ये ऑक्सीजन और जल इसमें कैटलिस्ट की तरह कार्य करेंगे। और एन ऑफ मॉलिक्यूल है आपके आ, हमारे पास सी टू एफ फोर के, किसके, सी टू एफ फोर के। अब ये क्या करेंगे, आपस में एक दूसरे से लिंक कर जाएंगे। मान लो क्या है ये कार्बन डबल बॉन्ड फ्लोरीन कुछ इस तरह से आपके लगे रहेंगे, और फ्लोरीन यहाँ पर, फ्लोरीन यहाँ पर, दूसरा भी आपका इसी तरह का है, ठीक है। एन मॉलिक्यूल है हमारे पास, F F C double bond C और एफ, और ये भी क्या है आपका एफ, ठीक है। इस तरह से हमारे पास बहुत सारे मॉलिक्यूल हैं। अब होगा क्या, ये वाला बॉन्ड टूटेगा, ठीक है, ये बॉन्ड टूटेगा और ये वाला भी बॉन्ड टूटेगा, ठीक है। जब ये दोनों बॉन्ड टूटेंगे तो एक कार्बन पे आपका कैसा आ जाएगा, मान लो यहाँ कैसा आ गया आपका माइनस का, और इस पे कैसा आ गया आपका प्लस का आ गया, ठीक है। एक कार्बन पे कैसा आ गया माइनस का, एक कार्बन पे कैसा आ गया प्लस का। तो ये वाला माइनस इस वाले प्लस वाले कार्बन से जुड़ जाएगा और क्या बना लेगा, कार्बन सिंगल बॉन्ड, दो फ्लोरीन इस पे लगे हैं। अब ये क्या करेगा, इस कार्बन से लग जाएगा जाके, तो इस पर भी आपके दो फ्लोरीन लगे हुए हैं कुछ इस तरह से, और अगले कार्बन पे भी आपके दो फ्लोरीन लगे हुए हैं, ठीक है। और इस पे क्या बन गया, अब आपका माइनस का चिन्ह जो है इस पे रह गया। अब ये क्या करेगा, अगले स्पीसीज से इसी तरह से अटैच हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से एक बहुत लंबी श्रृंखला बन जाएगी, जो कि क्या बन जाएगा आपका टेफ्लॉन बन जाएगा। क्या बन जाएगा आपका, टैफ्लॉन बन जाएगा, ठीक है। तो बस ये इसी तरह से आपके लिंक हो गए, ये कार्बन इस पे दो फ्लोरीन लगे हुए हैं और एन मॉलिक्यूल आपके इसके बीच में बने हुए हैं, ठीक है। ये आपके कितने भी हो सकते हैं, सौ, दो सौ पचास, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या है, ये दो बन गए आपके कुछ इस तरह से, ठीक है। तो ये एन मॉलिक्यूल है, ये सबसे बाहर वाली चेन, सबसे बाहर वाला कार्बन है। अब ये और भी और भी मॉलिक्यूल से इसी तरह से कंबाइन कर सकता है, ठीक है। और आएगा सी टू एफ फोर, वो इसी तरह से और जुड़ जाएगा आगे, ठीक है, इस वाले कार्बन से। तो एक ये बहुत लंबी चेन बन जाएगी और फॉर्मेशन किसका हो जाएगा आपका, टेफ्लॉन का फॉर्मेशन यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखना है। कह रहा टेफ्लॉन रवेदार उच्च गलनांक, कैसा होता है टेफ्लॉन आपका, रवेदार होता है, ठीक है। कैसा होता है, रवेदार होता है आपका। और उच्च गलनांक, गलनांक कितना है इसका, 327 डिग्री सेंटीग्रेड, इतने पर ये गलता है, ठीक है। गलनांक बाला रेखीय बहुलक है, कैसा है, रवेदार है आपका, उच्च गलनांक वाला रेखीय बहुलक है, कैसा है, लीनियर पॉलीमर है, जो एक रेखा में अरेंज रहता है। यह अति दृढ़ तथा विद्युत का कुचालक होता है, कैसा होता है, ये हार्ड होता है और विद्युत का कैसा होता है, कुचालक होता है। इसका उपयोग वाल्व की पेंटिंग बनाने में किया जाता है, किसकी, वाल्व की पेंटिंग बनाने में किया जाता है, ठीक है। वाल्व जो जैसे मान लो गैस, ठीक है, गैस या लिक्विड के फ्लो को रोकते हैं, गैस या लिक्विड के फ्लो को रोकते हैं। जो बीच बीच में लगा देते हैं ना, गैस एक जगह से दूसरी जगह जाती, बीच में क्या लगा दिया, एक बल्ब लगा दिया, ठीक है। क्या करते हैं, बल्ब लगाते हैं तो उसको खोलो बंद करो, गैस आगे जाएगी। तो वही क्या होते हैं, वाल्व होते हैं जिसपे इसका पैकिंग बनाने में किया जाता है, ठीक है। बालों की पैकिंग, उनके अंदर जो एक पैकिंग लगी रहती है जिसे पैकिंग कहते हैं ना, एक प्लास्टिक की इस तरह की, ठीक है। तो वही पैकिंग बनाने में जो है इनका प्रयोग किया जाता है, किसका, टेफ्लॉन का, ठीक। समझ आ गया टेफ्लॉन, ठीक है। अगली वीडियो में हम बात करेंगे सेकंड आपका नायलॉन 66 की, ठीक है, नायलॉन 66 की। Thanks for watching.